गोड मॉनिंग चर्डरन आज हम सीखेंगे उप की मात्रा को लगा कर अक्षर को पढ़ना ये मात्रा अक्षर के पैरों में लगती है और अक्षर जब इसे अपने राइट हेंड साइड में किक करता है तो आवाज आती है उप इसकी आवाज छोटी होती है इसलिए इसे छोटा उ की मात्रा भी कहते हैं जैसे क में लगी छोटा उ की मात्रा तो अक्षर बना को जिस अक्षर के साथ में मात्रा लगती है उस अक्षर का साउन मात्रा के साउन के साथ जुड जाता है तो चलिए क से ज्याँ अक्षर तक में हम अब उ की मात्रा को लगाकर पढ़ना सीखें क, ग में उकी मात्रा कुप ख, ख में उकी मात्रा खुप ग, ग में उकी मात्रा गुप अंग में उकी मात्रा नहीं होती च, च में उकी मात्रा चुप जब जब में उकी मात्रा जुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ धा में उकी मात्रा धुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ प प में उकी मात्रा पुख, फ में उकी मात्रा फुख, ब में उकी मात्रा भुख, भ में उकी मात्रा भुख, और म म में उकी मात्रा मुख, य में उकी मात्रा युख, र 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 में उकी मात्रा युख नीचे नहीं लगती, र के पीठ में लगती हैं, देखिए ऐसी, र में उकी मात्रा रु, ल में उकी मात्रा लु, व में उकी मात्रा वु, श में उकी मात्रा शु, स में उकी मात्रा शु, स में उकी मात्रा शु, ह में उकी मात्रा वु, ख में उकी मात्रा वु, ख में उकी मात्रा वु, ट में उकी मात्रा वु, ट में उकी मात्रा वु, ट में उकी मात्रा वु, और ग्या, ग्या में वो की मात्रा ग्या तो चलिए बच्चों, अब मिलते हैं अगले वीडियो के साथ जैन